नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं Ali Sir अड्डा 24/7 के cuet Hindi medium चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के क्विक रिवीजन इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे harappa sabhyata के सामान्य परिचय की। इसका जनरल इंट्रोडक्शन दूंगा। कल आप लोगों को मैंने harappa sabhyata की खोज का इतिहास बताया, जो आप लोगों की एनसीईआरटी बेस है, हम लोगों ने इसमें देखा था जॉन मार्शल की क्या भूमिका रही, कनिंघम को क्या भ्रम हुआ। आज वहीं से थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, ठीक है। इसमें हम लोग चर्चा करेंगे कि आप लोगों से एनसीईआरटी harappa sabhyata का कौन सा पार्ट पढ़वा रहा है, इस पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। और जितने भी जर्नल इंफॉर्मेशन होना चाहिए हम लोगों के पास में, उस पर हम लोग आज इस क्विक वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। यह वीडियो ज्यादा लंबी होने वाली नहीं है बच्चा, मात्र 15 से लेकर 20 मिनट के आसपास ये वीडियो आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो पूरा देखिएगा, अपने दोस्त यार भाई बहन सभी में शेयर करिएगा और अच्छा लगे तो आप लोग कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, हम लोग शुरुआत करते हैं इस खूबसूरत सेशन की। बच्चों इस सामान्य परिचय में मैं आप लोगों को काल निर्धारण बताने वाला हूं कि harappa sabhyata का काल निर्धारण कैसे किया गया है। दूसरी चीज हम लोग यहां पर बात करेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता कौन थे, ठीक है। तीसरी चीज पर हम लोग यहां पर चर्चा करेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन कितनी सभ्यताएं हम लोगों को देखने को मिलती हैं। इन सभी चीजों पे हम लोग, ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट आगे चल के डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बच्चों आगे शुरुआत करते हैं हम लोग इसमें। तो बात करें सबसे पहले बच्चों harappa sabhyata के काल निर्धारण की। सबसे पहले बात करें हम लोग harappa sabhyata के काल निर्धारण की, तो बच्चों बात आती है कार्बन डेटिंग। बच्चों ये एक पद्धति है या एक पैमाना है जिससे किसी भी चीज की आयु ज्ञात की जा सकती है। तो harappa sabhyata से जो वस्तुएं मिली, जो मोहरें मिली, जो पत्थर मिले, ईंट मिली, जो भी चीजें मिली हैं, इनको हम लोगों ने जब कार्बन डेटिंग किया, उनकी कार्बन की मात्रा के आधार पर, ठीक है, हम लोगों ने उनकी आयु ज्ञात करने की, ठीक है, कोशिश की, ठीक है, पुरातत्वविदों ने। तो harappa sabhyata को पाया कि वो इतनी पुरानी रही होगी, मतलब 2350 से 1750 ईसा पूर्व के आसपास harappa sabhyata रही होगी, ऐसा पुरातत्वविदों का मानना है कार्बन डेटिंग करने के बाद, ठीक है। अब कार्बन डेटिंग ये बता रही है, लेकिन बच्चों हम लोग बात करें जॉन मार्शल की। जॉन मार्शल बच्चों इसको बताते हैं 3250 से 2750 के आसपास। ये एनसीईआरटी बेस आप लोगों को ये वाली बात नहीं देखने को मिलेगी क्योंकि ये जॉन मार्शल की बात है बेटा। जॉन मार्शल ने ये बात यहां पर कही है कि मुझे ऐसा लगता है कि जो harappa sabhyata थी ये जरूर 3200, ठीक है, 3250 के आसपास, ठीक है, चालू हुई होगी और लगभग लगभग 2750 के आसपास ये चली होगी, क्योंकि इन्हीं के निर्देशन में harappa sabhyata को खोजा गया था। तो ये इनका harappa sabhyata को लेकर अपना मत है बच्चा। फिर बात करें एनसीईआरटी की। सर आप एनसीईआरटी क्या बता रहे हैं सर इसमें, ठीक है, एनसीईआरटी मतलब क्या बच्चा इसमें, तो एनसीईआरटी मतलब यह है बच्चों कि harappa sabhyata, ठीक है, जो आप लोगों से harappa sabhyata है ठीक है, उसका इस वाले पोर्शन को वो पढ़वा रही है। क्यों पढ़वा रही है इसको आगे चल के मैं डिस्कस करूंगा आप लोगों से, ठीक है। क्यों बच्चा, ठीक है, हड़प्पा एनसीईआरटी इसी को क्यों पढ़वा रही है, हड़प्पा सभ्यता के इस टाइम पीरियड को ही। तो बच्चों हड़प्पा सभ्यता सबसे परिपक्व अवस्था में, सबसे विकसित अवस्था में इसी टाइम पीरियड के बीच में रही है, 2600 से 1900 ईसा पूर्व के आसपास ही। तो इसीलिए आप लोगों को एनसीईआरटी ने वहां पर मेंशन कर रखा है ईंट मन के अस्थियां 2600 बीसी से 1900 बीसी के आसपास, समझ रहे ना। लेकिन आगे चल के मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि हड़प्पा सभ्यता के जो विभिन्न चरण रहे उसमें कब कब वो डेवलप हुई है, तो पूरा वीडियो देखिएगा आप लोग, ठीक है। फिर बात करें हम लोग दूसरी चीज बच्चे, सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता कैसे थे। तो बच्चों यहां के निर्माताओं के बारे में कहा जाता है कि यहां मिश्रित प्रजाति निवास किया करती थी। मिश्रित प्रजाति, मिश्रित मतलब क्या सर, मिक्स, मतलब बहुत सारी अलग अलग प्रजाति के लोग यहां पर पाए जाते थे। ऐसा क्यों है बेटा? क्योंकि नरकंकाल मिले हैं, ठीक है। आप लोग देखोगे तो मंगोलाइड मिले हैं, ठीक है। यहां से कौन मिले हैं बेटा? तो यहां से हम लोगों को मंगोलाइड देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहां हम लोगों को आप लोग देखोगे तो अल्पाइन देखने को मिले हैं, ठीक है, अल्पाइन प्रजाति मिली है, ठीक है। इसके अतिरिक्त आप लोग देखोगे तो भूमध्य सागरी मिली है, ठीक है, भूमध्य सागरी प्रजाति के लोग मिले हैं हम लोगों को हड़प्पा सभ्यता से, कंकाल मिले हैं भूमध्य सागरियों के, और हम लोगों को मिले हैं प्रोटो एस्ट्रोलाइट, ठीक है, प्रोटो एस्ट्रोलाइट। इन चारों प्रजातियों के, ठीक है, कंकाल आप लोग देखोगे तो हड़प्पा सभ्यता से मिले हैं। तो बेटा देखो ये चार अलग अलग प्रजातियों के कंकाल आप लोगों को यहां देखने को मिल रहे हैं ना, इसीलिए कहा जा रहा है कि ये क्या थे, मिक्स थे। ये क्या थे, मिक्स थे। तो आप लोगों से प्रश्न पूछ लेना आपका बोर्ड या आपकी CUET, क्या क्या हड़प्पा सभ्यता के निर्माता कैसे थे, क्या मिश्रित थे, एकल थे, संयुक्त थे? तो आप लोग इसका उत्तर जान चुके हो, तो मिश्रित प्रजाति के थे। फिर आप लोगों से प्रश्न आप लोगों की आपकी बोर्ड या आपकी CUET एग्जाम में ये पूछ लेना कि भैया ये बताओ कि अच्छा हड़प्पा सभ्यता मिश्रित प्रजाति थी, लेकिन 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 ये बता भैया इसमें से कौन एक नहीं थी। तो तीन ऑप्शन में देगा, इसमें से एक वो कोई सा भी हटा देगा और कुछ भी डाल देगा, समझ रहे हैं ना, निग्रो इग्रो डाल देगा, ठीक, समझ पा रहे हैं आप लोग। तो ये चार प्रजातियां पाई गई हैं कहां से, इसी को इसलिए कहा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता मिश्रित प्रजाति के थे। अब तीसरी बात बात करें बच्चा क्या, ठीक है, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन सभ्यताओं की हम लोग बात करें, ठीक है बेटा। तो देखोगे ना आप लोग सिंधु घाटी जो सभ्यता थी बेटा, इसके समकालीन आप लोगों को तीन सभ्यताएं देखने को मिलेंगी। समकालीन मतलब क्या सर? तो साथ साथ चलना। समकालीन मतलब क्या बेटा? तो साथ साथ चलना। मतलब जब भारत में सिंधु घाटी सभ्यता चल रही थी उस समय दुनिया में एक चीन की सभ्यता चल रही थी, सिविलाइजेशन चल रहा था, एक मेसोपोटामिया की सभ्यता चल रही थी और एक मिस्र की सभ्यता चल रही थी। मतलब तीन सभ्यताएं, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के साथ साथ चल रही थी। इसको आप लोग इस मैप के माध्यम से समझ सकते हो, इस मैप के माध्यम से बहुत बहुत अच्छे तरीके से, और आप लोगों का क्विक रिवीजन भी हो जाएगा बच्चा, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक से ठोकना ना भूलें और अपने दोस्तों यार तक इसको भेजना ना भूलें। चलिए बच्चा देखिए आप लोग बड़ा मजेदार तरीके से आप लोगों को यहां पर चीजें अच्छे से समझ में आ जाएंगी बेटा। देखो बेटा आप लोग देखोगे ना, ये इस वाले क्षेत्र में, मतलब ये सिंधु जो ये सिंधु नदी है, ठीक है, ये जो सिंधु नदी है बेटा, इस घाटी में ही आप लोग देखोगे ना, इस पूरी घाटी में ही आप लोग देखोगे तो आप लोगों को हड़प्पा सभ्यता देखने को मिलेगी। आप सब जानते हो इस वाले बेल्ट में हड़प्पा सभ्यता आप लोगों को देखने को मिलेगी। मतलब जब यहां हड़प्पा सभ्यता चलेगी तो बच्चों इस वाले एरिया में यहां देखोगे ना आप लोग, ये एरिया कौन सा है सर? तो बच्चों ये एरिया है इराक, समझना, ये इराक और ये ईरान वाला क्षेत्र है बेटा, इराक और ईरान वाला क्षेत्र है, और वहां मेसोपोटामिया की सभ्यता चल रही है। वहां कौन सी सभ्यता चल रही है बच्चा? तो मेसोपोटामिया की सभ्यता चल रही है। और आप लोग देखोगे ना, देखो हड़प्पा सभ्यता कौन सी नदी के किनारे? सिंधु घाटी। लेकिन बच्चों मेसोपोटामिया की सभ्यता दो नदी, एक दजला, एक दजला नदी है बेटा, एक दजला नदी है, ठीक है, एक दजला नदी और एक फरात नदी। एक कौन सी नदी है बेटा? तो दजला नदी और फरात नदी, इन दो नदी घाटियों के बीच में देखो ये पूरी एक वैली बन गई, देखो ना दो नदियां। इसीलिए एक बात बताऊं बच्चों, मेसोपोटामिया की सभ्यता को दजला फरात नदी घाटी भी कहा जाता है, ठीक है। अब आगे बढ़े, एक सभ्यता देखो बेटा मिस्र की सभ्यता। जब यहां हड़प्पा सभ्यता चल रही है तो आप लोगों को यहां मिस्र की सभ्यता, और मिस्र के जो लोग थे, ये ये मिस्र की सभ्यता थी, ये किस नदी के किनारे थी? तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगी नील नदी। देखो यहां कौन सी नदी है बेटा? नील नदी के किनारे आप लोगों को यह सभ्यता पनपती हुई दिखाई देती है। यहां ये दो नदी, यहां ये नदी, और बात करें हम लोग बेटा ये चीन की सभ्यता, ये चीन की सभ्यता, और ये कौन सी नदी के किनारे थी सर? तो अहवांगहो नदी के किनारे देखने को मिलेगी। मतलब अहवांगहो नदी घाटी के किनारे चीन की सभ्यता आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी बच्चा। तो ये चार सभ्यताएं और चारों सभ्यताएं एक दूसरे के समकालीन, मतलब मेरे साथ जैसे आप लोग चल रहे हो ना, ऐसे ही जब हड़प्पा वासी जब यहां रहा करते थे तो ये चार सभ्यताएं इन अलग-अलग क्षेत्रों में एक साथ पनप रही थी। लेकिन हड़प्पा सभ्यता के लोगों का अधिकांश व्यापार जो था, या हम लोग बात कर लें व्यापारी जो था, वो सिर्फ किसके साथ था? मेसोपोटामिया के साथ आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे ये चीज कि जो सिंधु घाटी है इसके समकालीन कितनी सभ्यताएं हैं, तो तीन आप लोगों को यहां पर दिखा दी गई है। लेकिन बच्चों अब बात करें सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट चीज पे। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट चीज क्या है बच्चा? मैंने आप लोगों को कहा था कि जो हड़प्पा सभ्यता है, ठीक है, इसका कौन सा वो आप लोगों से पाठ पढ़वा रही है एनसीईआरटी। तो बच्चों देखना, एक चीज बताऊं बच्चों, जो हड़प्पा सभ्यता थी ना, हड़प्पा सभ्यता जो थी, हड़प्पा सभ्यता का विकास आप लोग देखोगे ना, आप लोग इसका विकास देखोगे तो कुछ विभिन्न चरणों में हुआ है। किसमें हुआ बच्चा पार्टी? तो इसका विकास हम लोगों को विभिन्न चरणों में देखने को मिलता है। किन चरणों में देखने को मिलता है? तो विभिन्न चरणों में, और कुल इसके चार चरण आप लोगों को देखने को मिलते हैं। कितने चरण देखने को मिलते हैं बेटा आप लोगों को? चार चरण आप लोगों को इसके देखने को मिलेंगे। ये प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण और चतुर्थ चरण। आप लोग इसमें देखोगे ना बच्चा, प्रथम चरण कब से कब तक, तो देखो बहुत अच्छे तरीके से बताऊंगा। प्रथम चरण इसमें चला है 6000 से लेकर 3500 बीसी के आसपास, ठीक है। द्वितीय चरण में 3500 बीसी से लेकर 2600 बीसी के आसपास, तृतीय चरण में 2600 बीसी से लेकर 1900 बीसी के आसपास और चतुर्थ चरण में 1900, ठीक है, उसके बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा। इन चारों चरणों में harappa sabhyata का स्वरूप कैसा रहा और एनसीईआरटी आप लोगों से कौन सा यहां पर पाठ पढ़वा रहा है, इसको यहां पर अच्छे से समझ लीजिए। देखो बच्चा, आप लोग देखोगे ना, सबसे पहले जब harappa sabhyata शुरू हुई, ऐसा माना जाता है harappa sabhyata 6000 बीसी के आसपास चालू हुई और इसे कहा जाता है पूर्व हड़प्पा काल। इसे क्या कहा जाता है बेटा? पूर्व हड़प्पा काल कहा जाता है। और पूर्व हड़प्पा काल के प्रमुख स्थल देखोगे तो मेहरगढ़ और राणा गुंडई, समझ रहे हैं ना आप लोग। पूर्व हड़प्पा काल मतलब हड़प्पा से भी और पहले, मतलब सबसे शुरुआती दौर हड़प्पा का, तो इसे पूर्व हड़प्पा काल कहा गया है। और इसके प्रमुख स्थल कौन है बेटा? मेहरगढ़ और राणा गुंडई। सर इसे पूर्व हड़प्पा काल क्यों कहा गया? तो इसकी कुछ विशेषताएं बेटा। तो बच्चों सर्वप्रथम पशुचारण पर आधारित खाना बदोश जीवन चालू हुआ। बेटा यहां के जो लोग थे, हड़प्पा के लोग, इन्होंने ठीक है क्या करना चालू किया? पशुचारण पर आधारित, ठीक है, खाना बदोश मतलब जगह जगह रहकर, ठीक है, अपने जीवन की शुरुआत करना चालू की थी। ठीक है, सीमित कृषि थी इनकी, कृषि कैसी थी? सीमित थी, गेहूं और जो ये लोग बोने लग चुके थे। इस टाइम पीरियड के बीच में अस्थायी बस्तियां डेवलप हो चुकी थी जो अस्तित्व में आ चुकी थी, अस्थायी, परमानेंट नहीं थी, क्योंकि ये लोग खाना बदोश जीवन जी रहे थे, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पे। तो जो सीमित आप लोग यहां देखोगे बस्तियां जो रही वो अस्थायी आप लोगों को अस्तित्व में आती हुई दिखाई देती हैं। और हस्त निर्मित मृदभांड का आप लोगों को विकास देखने को मिलता है, मतलब यहां मिट्टी के बर्तन बनना चालू नहीं हुए थे। तो ये सबसे पूर्व हड़प्पा काल, यहां बहुत ज्यादा डेवलपमेंट आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। ये अवस्था ऐसी रही हड़प्पा वासियों की जिसमें उन्होंने, ठीक है, जगह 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 जहां उनको खाना पीना मिल जाता, अपने पशुओं को चरा पाते थे, ठीक है, उसी प्रकार से उनका जीवन। लेकिन बच्चों द्वितीय चरण में हम लोग आए तो 3500 से 2600 के आसपास इसे harappa sabhyata का प्रारंभिक काल कहा जाता है। इसके स्थल देखोगे कोट दीजी और कालीबंगा, ठीक है, इसके स्थल देखोगे तो कोट दीजी और कालीबंगा आप लोगों को दिखाई देगा बच्चा। इसकी विशेषताएं क्या बेटा? देखो सर्वाधिक सर्वाधिक गांव अस्तित्व में बेटा, ये पहली harappa sabhyata की ये पहली ऐसी अवस्था थी जिसमें गांव बनने लगे थे, मतलब डेवलप। देखो यहां तो कोई, यहां तो harappa sabhyata में कोई गांव का कंसेप्ट नहीं था, लेकिन इस टाइम पीरियड में जब वो आए होंगे तो उन्होंने गांव अस्तित्व में ले आए होंगे। इसीलिए बेटा देखो कालीबंगा से आप लोग देखोगे, ठीक है, कच्ची ईंटों के साक्ष्य मिले हैं। समझने वाला बच्चा समझ जाएगा कि आप लोग देखोगे ना कालीबंगा से कोट दीजी से पक्के मकान नहीं मिले, वहां से घर के कैसे विन्यास मिले हैं, तो कच्ची ईंटों के घर बने वहां से मिले। इसीलिए क्योंकि सर्वाधिक गांव अस्तित्व में इसी टाइम पीरियड में आए होंगे और कालीबंगा कोट दीजी इसी टाइम पीरियड के बीच में उसमें आया होगा। तांबे और हल का प्रयोग यहां पर किया जाने लगा था। अन्नागार बनने लगे थे, अन्न के भंडार आप लोग देखोगे, बड़े-बड़े अन्न के भंडार आप लोगों को इस काल में बनने लगने देखने को मिलेंगे। दुर्ग बनाने की शुरुआत हो चुकी थी। दुर्ग मतलब क्या? चार दीवारी। लोग अपनी सुरक्षा के लिए अपने घर या अपना जहां भी वो मोहल्ले में रहते थे, जहां भी वो आ, जिस बस्ती में रहते थे उसके आसपास अपनी सुरक्षा के लिए चार दीवारी वो बनाते हुए दिखाई देंगे, ऐसी चार दीवारी बनाते हुए दिखाई देंगे। और इसी टाइम पीरियड में लंबी दूरी के व्यापार की शुरुआत भी हो चुकी थी। मतलब ये लोग मेसोपोटामिया जाने लगे होंगे। ये लोग कहां जाने लगे होंगे बच्चा? तो ये लंबी दूरी के व्यापार की शुरुआत यहीं से हो गई होगी। तो ये दो चरण आप लोगों ने हड़प्पा सभ्यता के देखे। ये सबसे बैकवर्ड वाला आप लोगों को हड़प्पा सभ्यता का टाइम पीरियड देखने को मिलेगा, लेकिन यहां थोड़े से आप लोगों को ये स्थायी होते हुए दिखाई देंगे। यहां स्थायी नहीं थे, यहां स्थायी हो गए, घर वर बना लिया, ठीक है, तांबे और हल का प्रयोग ये करने लगे, ठीक है, और अन्नागार बना लिया इन लोगों ने, दुर्ग बना लिए, लंबी दूरी के व्यापार की शुरुआत कर दी। लेकिन बच्चा, लेकिन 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 आप लोग देखोगे सबसे परिपक्व आप लोग देखोगे हड़प्पा सभ्यता कब हुई, तो इस तीसरे चरण में हुई। बच्चों ये विकसित, सबसे विकसित अवस्था में हड़प्पा सभ्यता किसी टाइम पीरियड में रही, सबसे विकसित अवस्था में आप लोगों को इसी टाइम पीरियड में देखने को मिलेगी। और इसके स्थल देखो, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल, समझ रहे हैं ना बेटा? तो हड़प्पा सभ्यता का कौन सा रूप आप लोगों से एनसीईआरटी पढ़ा रहा है? जब हड़प्पा सभ्यता अपने चरम पे रही, सबसे विकसित अवस्था में रही, सबसे अपने पिक पॉइंट पे जब वो रही, वो टाइम पीरियड आप लोगों से वो पढ़वा रहा है। ये समझने वाली बात है बेटा, ठीक है। विशेषताएं देखो इसके, बड़े बड़े शहरों का विकास आप सब जानते हो, मोहनजोदड़ो कितना बड़ा शहर था, ठीक है। सुनियोजित नगर योजना अस्तित्व में आई, मतलब प्रॉपर प्लानिंग करके घर बनने लगे इस टाइम पीरियड में, आप सब जानते हो। ईंट, औजार और मोहरों में एक रूपता आई, मतलब ईंट एक जैसी बनने लगी, ठीक है, मोहरें औजार एक जैसे बनने लगे, ठीक है। और लिपि का विकास हुआ, इस काल में उन्होंने अपनी लिपि को डेवलप कर लिया। आप सब जानते हैं हड़प्पा सभ्यता के हम लोगों को अब तक जो लिपि है, ठीक है, उसको हम पढ़ नहीं पाए, लेकिन 375 से लेकर 400 के बीच में हम लोग, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के क्या प्राप्त कर चुके हैं, अक्षर प्राप्त कर चुके हैं। तो इसी दौर में ईंट, औजार, मोहरे बनने लगे और उसी पे से उनके हम लोगों को, ठीक है, लिपि के साक्ष्य देखने को मिलते हैं। लेकिन बच्चों इस काल तक आते आते जो यहां व्यापार की शुरुआत हो चुकी थी, यहां व्यापार में अलग-अलग विविधताएं हम लोगों को आते हुए दिखाई देती हैं। इनका व्यापार और ज्यादा डेवलप हुआ, मेसोपोटामिया के साथ बड़े पैमाने पर हड़प्पावासी इस चरण में आके व्यापार करने लगे। तो इसीलिए एनसीईआरटी बेटा, इसीलिए बता रहा था मैं, एनसीईआरटी इसीलिए आप लोगों को इसको पढ़वा रहा है, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता वो ये नहीं पढ़वा रहा है, अच्छा ये वाला टाइम पीरियड, उसने कहा भैया तू ये पढ़, तू ये पढ़ भैया, समझ रहे ना, तू सबसे डेवलपमेंट वाला उसका जो पार्ट है उसको पढ़, बाकी दूसरी चीज पढ़ने की तुझे कोई आवश्यकता नहीं है। अब बात करें बच्चों ये सबसे पिक वाला टाइम, अब 1900 के बाद इस हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया बेटा। क्या देखने को मिलेगा हम लोगों को? पतन देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग देखोगे ना, पतनो उन्मुख हड़प्पा सभ्यता, मतलब हड़प्पा सभ्यता 1900 के बाद पतन की प्रक्रिया आप लोगों को देखने को मिलेगी। और लगभग 1750 के आसपास जाते जाते ये पूरी सभ्यता ही समाप्त हो गई।
ठीक है, इसके स्थल यही रहेंगे, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और ये सारे ही रहेंगे इसके, क्योंकि पतन तो एक साथ ही हुआ इनका। ठीक है, विशेषताएं क्या रही? गांव का परित्याग कर सिर्फ बड़े बड़े गांवों में ही आबादी का प्रमाण मिलता है। भवन निर्माण प्रक्रिया और कारीगरी की दक्षता का ह्रास हो गया, मतलब यहां घर बनाना, ठीक है, जो नगर नियोजन था, जो बड़े बड़े शहर थे, ठीक है, वो सारी चीजें यहां जाके पतन की ओर हम लोगों को जाती हुई दिखाई दी। तो ये सारी चीजें बताने का आप लोगों को ऐसा नहीं कि आपको कोई कलेक्टर मुझे बनाना है, लेकिन आप लोगों से एनसीईआरटी सिर्फ ये वाला पार्ट क्यों पढ़वा रहा है, ये आप लोग I hope बहुत अच्छे तरीके से इस वीडियो के माध्यम से क्या हुआ बच्चा समझ पाए होंगे। तो ये सिर्फ एक सामान्य परिचय था, जनरल इंट्रोडक्शन था। कल इस harappa sabhyata के एक और, ठीक है, 15 से 20 मिनट वाले क्विक रिवीजन वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से बात करूंगा harappa sabhyata के प्रमुख स्थलों की और कौन से स्थल से किस प्रकार का एविडेंस मिला है, इस पे हम लोग चर्चा करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। फिर सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन, धार्मिक जीवन, harappa sabhyata का पतन कैसे हुआ, सब पे एक एक वीडियो लेकर आऊंगा और जिससे कि आप लोग मात्र 15 मिनट में उसको बहुत अच्छी तरीके से रिवाइज करते जाएंगे। तो इस प्रकार की और भी वीडियो आप लोग चाहते हैं और कौन सी वीडियो आप लोग चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बहुत अव्वल दर्जे की वीडियो बना के दूंगा आप लोगों को और अपने दोस्त, यार, भाई, बहन सब में शेयर करना ना भूलिएगा और कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। कमेंट करोगे तो पावर आएगी इधर, ठीक है। समझते हैं आप लोग। फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।